अगर हम बात करें eval function की, तो eval एक ऐसा function है जो कि इवेल्युएट करता है। eval मतलब इवेल्युएट, किसको इवेल्युएट करेगा? तो अगर आप कोई एक्सप्रेशन या कोई नंबर स्ट्रिंग में रखे हुए हो तो वो उस स्ट्रिंग को भी नंबर में कन्वर्ट कर देगा। ये है eval. तो हम एग्जाम्पल के लिए मैं कमांड प्रॉम्प्ट पे चलता हूँ, CMD पे, और यहाँ पे मैं Python की programming करके दिखाता हूँ। यहाँ पे तो आपको मैं लेके चलता हूँ, py करता हूँ और Python को खोल देता हूँ। ये Python आपके सामने खुला हुआ है। eval का सबसे अच्छा एग्जाम्पल मैं बताऊँ, एक वेरिएबल है जिसका नाम क्या है, str, string. str variable का नाम है, ये स्ट्रिंग नहीं है। str के डबल कोट में मैंने लिखा है वन प्लस टू प्लस थ्री और डबल कोट को मैंने कर दिया है बंद। ये एक स्ट्रिंग है str। अगर मैं इसका टाइप दिखाऊं टी वाई पी ई, वैसे सिम सामने ही दिखाई दे रहा है, डब ये कोट के अंदर आ रहा है। अगर मैं str का टाइप दिखाऊं ना तो आपको मिलेगा कि ये स्ट्रिंग टाइप का है। अब eval क्या करता है, इस छोटे से एग्जाम्पल में आप जान सकते हैं eval कैसे काम करता है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ E V A L, eval। Eval किसको, तो एस टी आर का eval करके दिखा दो मुझे। यहाँ पे देखेंगे तो वन प्लस टू प्लस थ्री यानी कि सिक्स आंसर आ रहा है। तो eval के थ्रू Python में क्या हुआ, स्ट्रिंग में जो भी था डेटा वो कन्वर्ट हो गया इंटीजर में। यानी कि अगर मैं एक स्ट्रिंग लिखता हूँ यहाँ पे E V A L, eval, E V A L, eval, और यहाँ पे मैं लिखता हूँ कोट के अंदर, डबल कोट के अंदर मैं लिखता हूँ वन टू थ्री। मैंने ये एक स्ट्रिंग लिखा है, लेकिन eval क्या करेगा, इसे नंबर में कन्वर्ट कर देगा। तो यहाँ पे अगर मैं दिखाऊं P R I N T print, what print, तो E V A L eval है ना, यहाँ पे कर दो डबल कोट के अंदर इलेवन प्लस ट्वेंटी टू, ओके, ये डबल कोट के अंदर है। और क्या कर दो, और प्लस कर दो कितना, तो टू ऐड कर दो, और यहाँ पे बंद कर देंगे प्रोग्राम को। अब इस प्रोग्राम को मैं चलाता हूँ यहाँ पे, तो आप देखेंगे कि 11 और 22 आपस में जुड़ गया है, 33 यहाँ पे हो चुका है, लेकिन प्लस टू भी हो गया है। तो eval क्या करता है ना, eval स्ट्रिंग को कन्वर्ट कर देता है किस फॉर्मेट में, स्ट्रिंग को कन्वर्ट कर देता है नंबर फॉर्मेट में। चाहे आप दशमलव में लिखे हो, मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ P R I N T print. अगर आपने डबल कोट के अंदर यानी E V A L eval, eval के अंदर आपने लिखा है डबल कोट के अंदर two twenty two point thirty three, twenty two point thirty three आपने लिखा हुआ है, और आप चाहेंगे इसे इंटीजर में कन्वर्ट करना, सॉरी आप Float में कन्वर्ट करना चाहेंगे ना, तो eval लगा देंगे तो ये Float की वैल्यू बना के दे देगा। ये है आपका eval। अगर मैं दिखाऊं इनपुट लेके दिखाऊं तो एक बात देखेंगे, अगर मैं एक वेरिएबल लेता हूं i इक्वल्स टू अगर मुझे एक इंटीजर नंबर लेना है तो मैं यहाँ पे I N T int लिखता हूँ सबसे पहले, यानी मॉडिफाई यहाँ पे कन्वर्ट करने के लिए मैं डेटा टाइप लिखता हूँ और ये इंटीजर टाइप का function है जो इंटीजर में कन्वर्ट करता है। I N P U T input एक ऐसा function है ना जो इनपुट लेता है, इनपुट यूजर से लेता है, किस फॉर्मेट में, स्ट्रिंग के फॉर्मेट में। int उसे इंटीजर में कन्वर्ट कर देगा। मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ E N T E R enter A N Y N E N U M B E R enter any number मैं यहाँ लिखता हूँ और ये मैंने ब्रैकेट क्लोज कर दिया। अब यहाँ पे मैसेज में जो भी वैल्यू दूंगा मैं वन टू थ्री, वो इंटीजर में कन्वर्ट हो जाएगा। यानी कि अगर मैं आई प्लस आई करता हूँ, आई प्लस आई अगर मैं करता हूँ तो यहाँ पे देखेंगे वो वैल्यू ऐड हो जा रही है, वन टू थ्री ऐड होके टू फोर सिक्स में कन्वर्ट हो जा रहा है। वैसे मैं एक बात दिखा दूं कि अगर आप इनपुट लेते हो, यहाँ पे मैं ले रहा हूँ आई इक्वल्स टू सिर्फ input I N P U T input का इस्तेमाल करते हो तो क्या हो जाएगा पता है आपको? इनपुट का इस्तेमाल जैसे ही आप करेंगे, आपके पास यहाँ पे मैंने लिखा है E N T E R enter any number A N Y N U M B E R. मैं आई में फिर से वैल्यू इनपुट करा रहा हूँ, ध्यान देने वाली चीज़ें हैं। अब यहाँ पे अगर मैं आई प्लस आई करूँ ना, यहाँ पे मैंने वन टू थ्री दिया है, अगर आई प्लस आई करता हूँ मैं, देखिए बिना int के मैं कर रहा हूँ आई प्लस आई, अगर मैं आई प्लस आई करता हूँ तो ये one two three one two three कर दे रहा है। इसीलिए हमको टाइप में कन्वर्ट करना होता है। अगर आप Float में eval का मतलब समझ में आ जाएगा इसी प्रोग्राम से। अगर आप Float में कन्वर्ट करना चाहते हैं तो आप क्या करेंगे, तो मैं लिख रहा हूँ F equals to F L O A T float और यहाँ पे आप इनपुट करा लेंगे। तो I N P U T input मैं वैल्यू करा रहा हूँ E N T E R enter any number. अब ये क्या हो जाएगा ना, यहाँ पे Float वैल्यू आप इनपुट करा लोगे। तो यहाँ पे आ जाओ enter any number one two point three enter करोगे तो यहाँ पे आप एफ की वैल्यू देखोगे तो Float में कन्वर्ट हो जा रहा है। तो यहाँ पे मुझे स्पेसिफाई करना पड़ रहा है कि इंटीजर के लिए int, Float के लिए Float, ऐसे स्पेसिफाई करना पड़ रहा है। लेकिन अगर आप eval लिख देते हो, एफ मैं यहाँ लिख रहा हूँ E equals to E V A L और उसे इनपुट करा देते हो I N P U T, तो आपको ये स्पेसिफाई नहीं करना पड़ेगा कि ये Float है या इंटीजर, ऑटोमेटिकली वो वैल्यू जैसा दोगे वैसा ही कन्वर्ट कर लेगा। E N T R enter any number, any N U M B E R, किसी भी टाइप का नंबर दो, eval क्या करेगा उस टाइप की वैल्यू ले लेगा। यहाँ पे मैं दे रहा हूँ ट्वेल्व, वो देखो इंटीजर में ट्वेल्व ए में आ चुका है, यानी ई में वैल्यू क्या आ चुकी है, ट्वेल्व आ चुकी है। अगर आप पॉइंट में भी वैल्यू दोगे तो वो पॉइंट में भी ले लेगा, जिस टाइप का चाहोगे देना वो ले लेगा। तो मेरे हिसाब से int, Float ये सब लिखने से अच्छा है, एस टी आर लिखने से अच्छा है कि आप eval का इस्तेमाल करो। Eval किसी भी टाइप को ऑटोमेटिकली स्ट्रिंग से किसी भी टाइप में कन्वर्ट कर देता है, बहुत बेहतरीन function है। बने रहिए अगले प्रोग्राम के लिए DurgeshSir के साथ। Thanks for watching, like share subscribe please, bye bye.